अगेन हम देखते हैं कि हमारा अप्रोचेस था, अप्रोच को तो मैंने बोला थ्योरी सबसे एंड में देखेंगे, लेकिन हमें ना आज mm अप्रोच के क्वेश्चंस करने हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में मैं मान के चलता हूं यही आएगा। mm का पता है क्या कहना था? नॉर्मली अभी तक आपने देखा कि आप वैल्यू निकाल रहे हो फर्म की। नॉर्मली अभी तक हमने देखा कि आप फर्म की ना हर बार हर केस के अंदर फर्म की ना एक वैल्यू निकाल रहे हो। और ये वैल्यू क्यों निकाला जा रहा है? जैसे मान लेते हैं दो फर्म है, एक मान लेते हैं ए लिमिटेड है, एक है आपका बी लिमिटेड। अगर मैं इसके वैल्यू की बात करूं पांच लाख और इसके वैल्यू की बात करूं मैं छह लाख, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सी कंपनी बेटर है, तो आपका जवाब होगा सर बी लिमिटेड बेटर है क्योंकि इसका वैल्यूएशन ज्यादा है। अब मैं आपसे पूछूं कि आप इन्वेस्टमेंट किस कंपनी में करना पसंद करोगे, तो आपने कहा सर बी लिमिटेड अगर बेटर है तो हम बी लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेंगे। तो इसी बात पे मोदी गिलानी mm अप्रोच था, उन्होंने थ्योरी क्या दिया कि भाई आप अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करोगे, सपोज करो इस कंपनी के आप जब दस परसेंट हिस्सा खरीदोगे तो आपकी इनकम तो ज्यादा होगी क्योंकि आप इस कंपनी को अच्छा बता रहे हो, लेकिन इस कंपनी में दस परसेंट हिस्सेदारी खरीदने में आपके साठ हजार लगेंगे और इस कंपनी में हिस्सेदारी खरीदने में कितने लगने वाले हैं? तो आप इन्वेस्टमेंट ज्यादा कर रहे हो तो ऐसे सिचुएशन में आपको बेनिफिट भी ज्यादा मिलेगा। उन्होंने कहा कि इन्वेस्टर ये सिर्फ आपका अपना थॉट है कि हम इसमें लगाएंगे इसमें लगाएंगे, आप किसी भी कंपनी में अपने इन्वेस्टमेंट को करो, आपका रिजल्ट एट लास्ट सेम ही रहता है। लेकिन कुछ मेरी कंडीशन है, उस कंडीशन के ऊपर बात है। हम ये मान के चलेंगे कि जितने भी इन्वेस्टर है उसको कैपिटल की बहुत अच्छी समझ है और बहुत अच्छी नॉलेज है। कैपिटल मार्केट का मतलब शेयर मार्केट का एकदम डिटेल में जानने वाला मास्टर जिसे बोले वो है, पूरी नॉलेज है। ये पहला अजम्पशन। दूसरा, हम ये मानेंगे कि टैक्स दुनिया में होता ही नहीं है। बाद में mm ने इसको रेक्टिफाई किया, बोला भैया टैक्स वाले पार्ट को छोड़ देते हैं। तीसरा, शेयर्स को फ्रैक्शन में भी दिया जा सकता है, पॉइंट में भी, जैसे आपने डेढ़ शेयर खरीद लिए।
चौथा, आप अगर कहीं कम पैसे लगा रहे हो या ज्यादा लगा रहे हो तो उतने अमाउंट का ये अजम्पशन लोगे कि आप कहीं से लोन भी लेके चलोगे। तो कुछ एक उनके अजम्पशन थे, उस बेसिस पे उन्होंने कहा कि आप इस कंपनी में पैसा लगाओ या इस कंपनी में। और ज्यादातर उन्होंने पता है क्या कहा था, मान लो आपके इस कंपनी में पहले से इन्वेस्टमेंट है और आप प्रॉफिट बनाने, या मान लेते हैं आपके इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट पहले से है, इसमें मान लेते हैं कितना इन्वेस्टमेंट है 10, आपने इसका इन्वेस्टमेंट बेच के यहाँ शिफ्टिंग कर लिया। आपने सोचा यार इस कंपनी के मैं पैसे बेच देता हूँ शेयर तो 60,000 आ जाएंगे, इस कंपनी के खरीद लेता हूं तो कितने आ जाएंगे 50। यहाँ पे आपने कितने बचा लिए 10,000। उनका कहना था आपने 10,000 बचाया, गलत। आपने भले ही 10,000 बचाए लेकिन आपने इनकम भी अपनी कहीं ना कहीं खोया है यहाँ पे। लेकिन बोला लॉन्ग टाइम में आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो जब हम किसी कंपनी में पहले से शेयर्स लेके बैठते हैं और उस शेयर्स को हम क्या करते हैं, बेच के किसी दूसरी कंपनी में चले जाते हैं, इस प्रोसेस को बोला जाता है आर्बिट्रेज प्रोसेस। तो सबसे पहले तो आप समझिए आर्बिट्रेज प्रोसेस क्या होता है। कभी भी कोई भी इन्वेस्टर एक कंपनी से शेयर्स बेच के दूसरे कंपनी में स्विच कर देता है, इसे बोला जाता है आर्बिट्रेज प्रोसेस। और इन्वेस्टर का काम ही ये होता है। आपने आज रिलायंस का शेयर लिया, रिलायंस का शेयर बढ़ गया, आपको लगता है आप रिलायंस का शेयर टूटेगा, रिलायंस का शेयर बेच दोगे, आप टाटा के शेयर में इन्वेस्टमेंट कर दोगे। इन्वेस्टर का काम क्या होता है, जो शेयर उसने खरीदा और उससे उसको प्रॉफिट हुआ उससे बेचो, फिर ऐसा कोई कंपनी ढूंढो जहां पे वो इन्वेस्टमेंट करे। लेकिन mm ने बोला कि मेरा जो थ्योरी है ये मान के चलेंगे कंपनी की सारी चीजें, अर्निंग वगैरह सब कुछ सेम होगा, ये हम एक अजम्पशन लेंगे। तो mm का क्या करना है, mm वाले में क्वेश्चन में क्या होगा, बेसिकली हम एक कंपनी के शेयर्स बेच के दूसरे कंपनी में खरीदेंगे, हमें वहां प्रूफ करना होगा भैया जब दूसरी कंपनी में गए तो हम कितने पैसे बचाए। जैसे अगर मैं यहां से जाके यहां बेचता हूं तो मैं आपसे पूछूं बताओ कितने पैसे बच गए दूसरे कंपनी में, तो आप बोलोगे सीधी बात है पचास साठ हजार रुपए का शेयर बेचा और पचास का खरीद लिया, यानी दस हजार रुपए हमने बचा लिए। तो एक तो उनका ये था कि आप सेविंग बताओ, दूसरा बताओ कि आपका इनकम पे क्या इंपैक्ट पड़ा है, और उनको कंक्लूजन में एक नोट दो। तो सेम देखा जाए तो इनके क्या क्या अजम्पशन थे, हमने लास्ट क्लास में काफी क्वेश्चंस कर लिए थे, और देखा जाए तो ये अजम्पशन मैंने पहले कराया था वही मैंने डाल दिया, बाकी मैं तीनों अजम्पशन बाद में कराऊंगा। इनका पहला अजम्पशन क्या है, कैपिटल मार्केट क्या रहेगा, परफेक्ट है। परफेक्ट मतलब सबको जानकारी है, शेयर्स आर इन्फिनिटी, शेयर्स अनंत है, इन्वेस्टर आर रैशनल मतलब बहुत ज्ञानी है investor. There is no corporate tax, कोई कॉर्पोरेट टैक्स होगा ही नहीं, टैक्स नाम की चीज ही नहीं है। The personal leverage and corporate leverage, personal leverage और कॉर्पोरेट लीवरेज का मतलब है कि मान लो आप पचास हजार दस हजार रुपए बचा रहे हो, तो आप ये मान के चलो कि कहीं से लोन लेते तो कितना ब्याज चलता है। एक ना अजम्पशन मानने वाली बात है सारी बातें। जब मैं प्रैक्टिकल करूंगा ना तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। थ्योरी की हम बाद में बात करते हैं, पहले हम प्रैक्टिकल देखते हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने है, क्या पूछा गया है और कैसे करेंगे आपको क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले कुछ एक वर्ड मुझे समझाना था, दैट इज आर्बिट्रेज प्रोसेस। आपको होपफुली समझ में आया होगा कि आर्बिट्रेज प्रोसेस क्या होता है। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांसेस होता है। इस चैप्टर के दो नाम है, मैं कह देता हूं वैल्यू ऑफ फर्म, कई बार कहते हैं थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर, तो कुछ भी बोल देते हैं। आपकी किताब में थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर के नाम से ये चैप्टर गिवन है और यूनिट में भी बोला हुआ है, कई बार वैल्यू ऑफ फर्म भी बोल देते हैं, ठीक है। कहता है the following information data regarding two company X और Y belonging same risk class. तो पहला उनका अजम्पशन था सेम रिस्क क्लास, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं <clears throat> कंपनी एक्स और कंपनी वाई, दो कंपनी है। कहता है नंबर ऑफ शेयर्स, इस कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स अलग-अलग है, इस कंपनी का मार्केट प्राइस अलग-अलग है, इस कंपनी में डिबेंचर है, इसमें नहीं है। तो ये बन गया हमारा कौन सा, ये बन गया लीवर्ड और ये बन गया अनलीवर्ड, ठीक है। ये बन गया लीवर्ड और दूसरा बन गया हमारा अनलीवर्ड। अभी जिन बच्चों का डाउट का है ना कि आपने चैट पे भेजा था, अभी वो चेक करा लेते हैं। नंबर आपको हर किसी बच्चे को पूछना, चलो मैं पहले कॉन्सेप्ट करा लूं फिर बात करेंगे, ठीक है। अब आगे कहता है कि प्रॉफिट बिफोर इंटरेस्ट, देखो ईबीआईटी, उसने कहा था इस चीज को ध्यान रखना, ईबीआईटी, ईबीआईटी जो है इसका भी 18,000, इसका भी 18,000, दोनों का 18,000 है। क्वेश्चन पहले समझ लो, दोनों क्वेश्चंस का आपको कैपिटल स्ट्रक्चर दे दिया, एक जगह पे लोन है, एक जगह पे नहीं है। क्वेश्चन में क्या कहता है, all profit after debenture interest are distributed dividend, जितने भी प्रॉफिट बचेगा वो सारा डिविडेंड में जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन में ना टैक्स रेट होगा ही नहीं, क्योंकि एमएम ने बोला था भैया टैक्स होता ही नहीं है कभी भी, तो जनरली नहीं होगा। Explain how under Modigliani Miller approach, यानी ये लाइन आपको देखना जरूरी है। जो ये कॉन्सेप्ट करेंगे जब तक ये अप्रोच ना बोला जाए तब तक नहीं फॉलो कर सकते। An investor holding 10% share in company X, एक व्यक्ति जिसके पास यहां पे 10% शेयर है पहले से, will be better off in switching his holding to company Y. ये क्या करना चाहता है, इस कंपनी को शेयर्स को इधर स्विच करना चाहता है, यानी यहां से ये बेच देगा शेयर और उधर जाएगा। अब शेयर का मतलब क्या होता है, सिर्फ इक्विटी शेयर नहीं, पूरी होल्डिंग पैटर्न, वैल्यू, फर्म के वैल्यू को बेचेगा ये, ठीक है ना। तो हम सबसे पहले एक बार फर्म का वैल्यू निकाल लेते हैं क्या है। सिंपली जैसे पहले करते थे वही पैटर्न फॉलो करेंगे, फिर हम यहाँ पे सेविंग वगैरह निकाल लेंगे। दोनों कंपनी का देख लेते हैं, बड़ा छोटा सा कॉन्सेप्ट रहता है, छोटा सा क्वेश्चन रहने वाला है और ये आता जरूर है एग्जाम में, ऑप्शन में मिले चाहे कैसे मिले, पूछा जाता है एग्जाम में, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा आपको हर बार बता भी रहा हूं। एक है हमारा एल लिमिटेड, अच्छा एल नहीं है, एक क्या है हमारा एक्स लिमिटेड और एक क्या है वाई लिमिटेड। सबसे पहले ईबीआईटी ले लीजिए आप, ईबीआईटी सर ईबीआईटी कितना है दोनों का? अब इसमें से माइनस इंटरेस्ट करिए सर, इसके अंदर इंटरेस्ट होगा, देखिए लोन दे रखा है छह परसेंट साठ हजार, तो कितने होंगे, ये आ जाएगा कितने, चौदह हजार। ये आ गया ईबीटी, बोला गया टैक्स का कोई पंगा ही नहीं है, ये सारा प्रेफरेंस इक्विटी शेयर होल्डर में बट जाएगा, टैक्स का कोई है ही नहीं रोल। अब हमें क्या निकालना है, वी निकालने के लिए पहले ई निकाल लीजिए, फिर आप डी निकाल लीजिए, फिर वी निकाल लीजिए, ठीक है। ई निकालने के लिए क्या होता है, आपको के ई क्वेश्चन में दे रखा है क्या? अब क्वेश्चन में के ई नहीं दे रखा, लेकिन एक इक्विटी शेयर का रेट दे रखा है, मार्केट वैल्यू। हमने बोला था मार्केट प्राइस लेंगे, तो इक्विटी क्या होगा, मैं एक का निकाल के दिखा देता हूं, जैसे कि नब्बे हजार इंटू में वन पॉइंट टू, कितने आ गए, एक लाख आठ हजार, एक लाख आठ हजार। दूसरे का इक्विटी कौन बताएगा, डेढ़ लाख। दूसरे का क्या होगा, अब डिबेंचर ले लीजिए, डिबेंचर कितना है, साठ हजार। तो अगर मैं वी आपसे पूछूं तो इसका वी आएगा एक लाख अड़सठ हजार और इसका वी कितना आएगा, एक लाख पचास हजार। आप पहले सिंपल देखिए, यहां तक मैंने आपको कुछ भी नहीं सिखाया है, यहां तक सारी की सारी पुरानी बातें चल रही है जो आपकी आपको पहले से पता था, कोई भी आपका एमएम अप्रोच का कॉन्सेप्ट नहीं बताया मैंने अभी तक। तो पहले ये वाली देखिए, इसमें किसी बच्चे को डाउट है क्या, इसमें किसी स्टूडेंट को डाउट है? यहां तक सभी को क्लियर है? फटाफट बता दीजिए ताकि मैं आगे बढ़ जाऊं और जो कॉन्सेप्ट सीखना है वो हम करें आगे। यहां तक किसी स्टूडेंट को डाउट?
कमेंट में बताइए फटाफट। यस क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। नो सर कोई डाउट नहीं। चलिए ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं सर डाउट नहीं है, यहां तक क्लियर है। चलिए ठीक है। अब आगे क्वेश्चन पता है क्या कहता है, आप ध्यान से सुनिएगा और ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन क्या कहता है, मेरे पास इस कंपनी के दस परसेंट होल्डिंग है और मैं यहां से बेच के यहां शिफ्ट हो जाऊंगा। तो सबसे पहले आपके पास दस परसेंट होल्डिंग का मतलब एक लाख अड़सठ हजार रुपए का सामान बेचेंगे। हमेशा जब भी बेचा जाएगा वो वी बेचा जाएगा आपका, यानी वैल्यू ऑफ फर्म। अब एक लाख अड़सठ हजार बेचेंगे, या फिर मैं ये भी कह सकता हूं दस परसेंट इसका बेचूंगा और दस परसेंट इसका बेचूंगा, ये भी मैं कह सकता हूं। ठीक है, अगर मैं टोटल बात करूं, अगर मैं सेल करूं एक्स लिमिटेड से, तो एक्स लिमिटेड से जो सोल्ड करूंगा मैं, सोल्ड करूंगा क्या सर, ई को सोल्ड कर दूंगा मैं, इक्विटी को सोल्ड करूंगा। कितना इक्विटी सोल्ड होगा, दस परसेंट यानी दस हजार आठ सौ। और सर क्या है सोल्ड करूंगा मैं डिबेंचर, कितने परसेंट डिबेंचर सोल्ड करूंगा सर, कितने परसेंट था, छह परसेंट, छह परसेंट दैट इज छह हजार। टोटल मैं देखो सोलह हजार आठ सौ रुपए मेरे पास फंड का अरेंजमेंट हो गया है। यही तो करता सोलह हजार आठ सौ, यहां से दस परसेंट निकाल लो, या क्योंकि इन दोनों का जोड़ ही तो दस निकला है, मैंने अलग अलग करा। पहले यहां तक देखिए कि मैंने टोटल दस परसेंट हिस्सा निकाल लिया, जिसमें इक्विटी दस हजार आठ सौ है भाई साहब, और डिबेंचर जो है वो छह हजार रुपए है, और टोटल मेरे पास फंड का इंतजाम हो चुका है। कितना हो चुका है, एक सोलह हजार आठ सौ रुपए मेरे पास पैसे आ चुके हैं। और इस पैसे को मैं कहां खरीदने वाला हूं, वाई लिमिटेड में सारा पैसा मैं इन्वेस्ट करने वाला हूं, या फिर मैं दस परसेंट हिस्सा ही वाई लिमिटेड में खरीदूंगा। पहले यहां तक देखिए, ये पैटर्न समझ में आया तो मैं अब वाई लिमिटेड में खरीदूंगा जाके। पहले देखिए यहां तक समझ में आया, क्लियर है? चलिए रिपीट कर दें एक बार। चलिए मैं एक बार रिपीट कह रहे हैं तो मैं एक बार फिर इसको इरेज कर देता हूं। मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा, सवाल ने कहा, सवाल ने कहा कि explain how the MM approach holding ten percent X limited, X limited के अंदर मैं टेन परसेंट परसेंट में है मेरे पास, और ये टेन परसेंट मैं बेच करके वाई में चले जाऊंगा। कहां बोलता है X will be better off in switching his holding to Y limited, यानी एक्स लिमिटेड क्या करना चाहता है, स्विचिंग ऑफ का मतलब बेच देना, या आर्बिट्रेज का मतलब भी बेच देना। बेच करके कहां होल्डिंग शिफ्ट करना चाहता है, switching his holding to company Y, यानी मैं यहां पे बेचना चाह रहा हूं। जब इस कंपनी की होल्डिंग बेचने की बात आएगी तो इक्विटी मत बेचिएगा, दस परसेंट आपके पास दोनों चीजें होल्डिंग होगा, इक्विटी भी और डिबेंचर भी, सारी चीज में आपका दस परसेंट हिस्सेदारी होगा। तो मैं इसको बेचूंगा, तो मैं अगर अपना फंड की बात करूं, मेरे पास कितने पैसे आएंगे, फंड जो अरेंज हो जाएगा किससे, हमारा एक्स लिमिटेड से। तो सबसे पहले मैं इक्विटी इस कंपनी का बेच देता हूं। तो भाई साहब मार्केट वैल्यू की बात करेंगे, आपका बुक वैल्यू नहीं बेचा जाएगा। कहीं कोई बच्चा सोचे सर नब्बे हजार दस परसेंट कर दो, ऐसे नहीं। दस हजार एक लाख आठ हजार का दस परसेंट निकालो तो एक लाख आठ हजार टोटल था, इसका दस परसेंट बेचेंगे, दैट इज हमारे पास इससे बेच के पैसा आएगा दस हजार आठ सौ। और मैं छह परसेंट डिबेंचर भी बेच दूंगा इस कंपनी के। टोटल डिबेंचर थे साठ हजार और मैं इसका दस परसेंट बेच दूंगा तो यहां से मेरा पैसा निकल के आएगा छह हजार। टोटल फंड जो मेरे पास आ जाएगा सोलह हजार आठ सौ रुपए मेरे पास टोटल फंड आ जाएगा। पहले आप देखिए यहां तक मैं बिल्कुल धीरे धीरे चलूंगा, कोई मुझे जल्दी भागने की जरूरत नहीं है और उसी के हिसाब से चलता रहूंगा मैं, ठीक है। टोटल पैसा जो आ गया वो आ गया, ये रहा हमारा। चलिए बाकी इधर कर लेंगे। किसी बच्चे को कोई दिक्कत, एक बच्चे ने बोला था कि सर रिपीट कर दें, मैंने रिपीट कर दिया है। अब भी देख लीजिए, किसी को डाउट है तो आप बिल्कुल पूछ लीजिए। जितने बच्चे ऑफलाइन बैठे हैं बैठे हैं वो भी बता दीजिए क्या इसके अंदर आपके डाउट्स हैं, या ये वाली बात समझ में आ रही है बिल्कुल सिंपल, ठीक है। जो क्वेश्चन ने कहा सभी बच्चे कह रहे हैं सर क्लियर है। चलिए अब मैं पूछना चाहता हूं, मेरे दो ही सवाल है। पहला सवाल मुझे बताइए, आप अगर इस कंपनी की दस परसेंट खरीदेंगे तो आपको कितने पैसे लगाने होंगे? मेरा पहला सवाल, अगर आप इस कंपनी के कितना खरीदना चाहते हैं, दस परसेंट, तो दस परसेंट वैल्यू का हमेशा खरीदेंगे, तो दस परसेंट अगर इस कंपनी का आप खरीदेंगे तो कितने पैसे इन्वेस्ट करेंगे? पंद्रह हजार करेंगे। और आपके पास पैसे हैं कितने? सोलह हजार आठ सौ। तो क्या आप यहाँ पे सेविंग कर पा रहे हो? सेविंग हो रही है आपकी? कितने पैसे सेविंग हो गए चेक करते हैं। तो एक बच्चों वाला सवाल है ये तो, बस मैं बार बार बोल रहा हूं तो ऐसा मत समझना मुश्किल कोई सवाल है। देखो सबसे पहले हम इन्वेस्टमेंट करेंगे इन वाई लिमिटेड। पहले हमारे पास फंड कितना अवेलेबल है सर? फंड अवेलेबल है हमारे पास सोलह हजार आठ सौ। इन्वेस्ट कर देंगे हम, investment in Y limited sir ten percent. अब वाई लिमिटेड का टेन परसेंट सब कुछ खरीदो, इक्विटी भी खरीदो, डिबेंचर भी खरीदो, सब कुछ खरीदो। अब वाई लिमिटेड में चलो इक्विटी खरीदते हैं, तो वाई लिमिटेड में अगर मैं इक्विटी को खरीदूंगा तो सिर्फ इक्विटी है इसमें मेरे ख्याल से, तो आपको देख पा रहे होगे इसमें डिबेंचर तो है ही नहीं, तो सिर्फ मैंने ये खरीदा पंद्रह हजार का। तो इस हिसाब से देखा जाए तो मैंने पैसे बचा लिए अपनी समझदारी से, यहां से बेच के इसमें चला गया और पैसे बच गए। कितने कितने बच गए भाई साहब? अठारह सौ रुपए। मैंने क्या कर लिया, सेविंग कर लिया।
अठारह सौ रुपए आपने क्या कर लिया, सेविंग कर लिया। अब आपको यह भी प्रूफ करना है 1800 सेविंग करने के बाद आपके इनकम पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? सर इनकम की बात समझ में नहीं आए। हाँ भाई, अगर आप किसी कंपनी के शेयर्स में और डिबेंचर में पैसे लगाओगे तो शेयर्स के क्या मिलेंगे आपको, डिविडेंड मिलेगा, और डिबेंचर के क्या मिलेंगे आपको, ब्याज मिलेगा। यही तो होती है कहानी। शेयर्स के बदले क्या मिल जाएगा आपको, डिविडेंड, और डिबेंचर के बदले क्या मिलेगा, ब्याज। तो आपको सालाना टोटल इनकम कितना होता था और शिफ्टिंग होने के बाद कितना हो रहा है, यह भी आपको प्रूव करके दिखाना होगा। पहले तो हमने आपको निकालना क्या सिखाया कि भैया जब हम स्विचिंग कर रहे हैं तो हमारा सेविंग हो रहा है। यहाँ पे सेविंग तक के कॉन्सेप्ट को ध्यान दीजिए। अगर सेविंग तक समझ में आ गया तो मैं अब इनकम की बात करूंगा। दो ही बात बताना है, सेविंग और इनकम, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं बताना। सेविंग तक क्लियर है आपको, कितने हमने पैसे बचा लिए हैं? जल्दी जल्दी कमेंट में जवाब देते जाइए ताकि मैं आगे बढ़ूं। मैं ऐसा नहीं चाहता कि एकदम से आगे बढ़ जाऊं और आपको प्रॉब्लम हो जाए। क्लियर है? चलिए सर अगले पॉइंट पे आते हैं। अब हम इनकम की बात कर लेते हैं, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा साइड कर देता हूं या इस स्लाइड को थोड़ा छोटा करके लाइट थोड़ा ऊपर ले जाते हैं। ये था सेविंग, और ये क्वेश्चन पूरे 20 नंबर का और 15 नंबर का पूछा जाएगा ये क्वेश्चन यहां, ठीक है। चलो अब इनकम की बात कर लेते हैं। मैं इनकम के लिए मैं कोई टेबल कोई फॉर्मेट नहीं बता रहा, अभी सिर्फ कॉन्सेप्ट पे मेरा फोकस्ड है, ठीक है। सिर्फ हम कॉन्सेप्ट पे बात कर रहे हैं। चलिए आ जाइए, अब मैं बात कर लेता हूं। मैं अपनी कमाई जानना चाहता हूं कि एक्स लिमिटेड में कितना था और मैं कमाई जानना चाहता हूं कि वाई लिमिटेड में कितना हो रहा है। एक्स लिमिटेड में जब था तो मुझे इक्विटी में से पैसे मिला करते थे, एक्स लिमिटेड में जब था तो मुझे डिबेंचर से ब्याज मिला करता था। अब एक्स लिमिटेड में जब था तो इक्विटी पे कितना मिला करता था वो चेक कर लेते हैं। यानी ये सारा का सारा पैसा जो है वो किसमें बटा करता था, इक्विटी शेयर होल्डर में। समझिए ये क्या है, हमारा प्रॉफिट है, सब कुछ माइनस कर दिया है, तो ये पैसे पे हकदार कौन है, इक्विटी शेयर होल्डर। अगर ये शेयर इक्विटी शेयर होल्डर है तो मैं पहले की बात करूं कमाई की इक्विटी में, तो मेरे चौदह हजार चार सौ रुपए कमाई हुआ करते थे और इसको नब्बे हजार लोग बांट लिया करते थे और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ नौ हजार शेयर थे, तो मेरी कमाई बताओ कितनी हुआ करती थी इक्विटी से, मेरी कमाई।
यानी 1440, यानी मेरी कमाई कितना हुआ करता था इक्विटी से? सर मेरी कमाई या आपकी कमाई इक्विटी से जो थी वो कितने की थी? 1440। दूसरा सिंपल तरीका देखो, आपने 10% ही तो होल्डिंग लिया तो आपकी कमाई कितनी होगी? 10% ही होगी, तो सीधा निकाल सकते थे 1440 का 14,400 का 10% भी आप ले सकते थे इक्विटी से। समझ में आ रही है बात आपको? अब आगे बात करते हैं सर, डिबेंचर से भी हमारी कमाई होती थी, तो डिबेंचर से 10% यानी आपका टोटल ब्याज कितना, आपने पैसे कितने लगा रखे थे, आपके पास 6000 ही तो थे, 6000 के ऊपर आपका ब्याज कितना बनता था? 360 रुपए। तो आपका ब्याज कितना बना करता था यहाँ पे? 360 रुपए। यानी पहले की जो कमाई थी ये टोटल कमाई आपकी हुआ करती थी। समझिए बात को, ये टोटल आपका पहले अर्निंग का सोर्स था। अब आपका अर्निंग का कितना सोर्स है? अगर मैं वाई लिमिटेड की बात करूं, अब अर्निंग का क्या सोर्स है? सर वाई लिमिटेड में जब आपने खरीदा है तो सिर्फ 18,000 ही है, इसका 10% होगा, दैट इज आपका कितना होगा? 1800। पहले की कमाई की बात करें तो क्या है और अब की कमाई की बात करें तो क्या है? यानी हमारी समझदारी की वजह से हम यहां पैसे बचाने में कामयाब हो गए, इनकम पे हमारे फर्क नहीं पड़ा है, लेकिन हमने यहां पे क्या करा, सेविंग कर लिया, यानी इनकम हमारा कांस्टेंट रह गया। और ये नॉर्मल में आप करते हो, सभी स्टूडेंट लाइफ में करते हो, यार एक काम करते हैं इसको पैसे दे देंगे तो यहां से बच जाएंगे और इतनी तो इनकम आती रहेगी, सिंपली ये चलता है हमारा। तो यहाँ पे यही प्रूव करना था कि इनकम पे हमारा ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ा है, ठीक है। पहले तो आप ये देखिए, फिर मैं इसको दोबारा करूंगा अभी एक फॉर्मेट के अंदर, जैसे फॉर्मेट में आपने करना है। पहले यहां तक क्लियर है? सर 9000 क्यों मल्टीप्लाई किया? क्योंकि मैंने इस कंपनी के 10% होल्ड कर रखा था और इस कंपनी के जो शेयर्स थे वो 90,000 थे, तो 90,000 का 10% 9000 ही होगा। बताइए, यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है? ठीक है। अब मैं इसको पूरे फॉर्मेट में, सेविंग तो ठीक निकाला है, सेविंग में कोई फॉर्मेट चेंज नहीं होगा, बस मैं इसको फिर से ठीक से करना चाहूंगा कि आपका किस किस तरीके से पैसे आ रहा है। ये क्या निकाला था हमने? सेविंग निकाला था, है ना, और यहाँ 1800 ये भी आ रहा है। इसको कर दे प्रॉपर, यहां तक क्लियर है तो बताओ। बिल्कुल 10% भी ले सकते हो। एक बार दोबारा रिपीट कर देते हैं, ठीक है।
मैं स्पेस बना लेता हूं थोड़ा। चलिए हम यहां बात करते हैं सेविंग की। पहले मैं सेविंग की बात करता हूं, कितने पैसे बचाएंगे। हमारे पास फंड अवेलेबल था दैट इज सोलह हजार आठ सौ, ये बेच के पैसा आया था दस परसेंट और हमने इन्वेस्ट किया टेन परसेंट, इन्वेस्ट किया टेन परसेंट, दैट इज आपका टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट की बात करो तो आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करोगे जिसकी वैल्यू कितनी है डेढ़ लाख, तो डेढ़ लाख का टेन परसेंट इन्वेस्ट करोगे दैट इज पंद्रह हजार, तो आपने यहां सेव कर लिया अठारह सौ। ये तो सिंपल सी बात हो गई। अब आ जाइए इनकम की। अब इनकम को मैं प्रॉपर फॉर्मेट में कर देता हूं, अब ध्यान दीजिएगा। मान लेते हैं हमारे पास ये एक्स लिमिटेड है और वाई लिमिटेड है। एक्स लिमिटेड का जो पैसा इनकम आ रहा था इक्विटी से, वो आ रहा था हमारा कितने का सर? आपका इनकम कैसे निकालेंगे? देखो चौदह हजार चार सौ रुपए आपका प्रॉफिट था जो किसके हिस्से में जाता? Share holder. अगर आपने दस परसेंट पैटर्न खरीद रखा है तो आपका दस परसेंट पे ही अधिकार रहेगा, ठीक है। इसको या तो आप सीधा डायरेक्टली चौदह सौ चालीस लिख लो या कैलकुलेशन वे में जाना चाहते हो तो चौदह हजार चार सौ रुपए डिस्ट्रीब्यूट होगा कितने में? सभी शेयर होल्डर में। एक्स लिमिटेड के शेयर होल्डर कितने हैं सर? नब्बे हजार शेयर होल्डर है। तो अगर इसे मैं नब्बे हजार में डिवाइड कर देता हूं तो एक शेयर होल्डर का हिस्सा आ गया और मेरे पास जो होल्डिंग था दस परसेंट एक्वायर करके बैठा था तो मेरे हिस्से का आया नौ हजार। इस तरीके से भी करोगे तब भी आपका आंसर चौदह चार सौ आएगा। क्लियर है? अब एमएम का अजम्पशन था कि जब कभी भी आप किसी कंपनी, ऐसी कंपनी में स्विच करोगे कि जहां पे लोन है ही नहीं, अब ध्यान देना मैं थोड़ा सा पॉइंट आगे ले जा रहा हूं, कि जब कभी भी आप ऐसे कंपनी में स्विच करोगे जहां पे लोन नहीं है तो आप मान लेना कि आपके पास कहीं बाहर से कर्जा लेते तो इतना ब्याज देना पड़ता, ये अजम्पशन लेना पड़ेगा आपको। यानी इस कंपनी में आपके पास लोन नहीं है, इसकी इनकम की अगर हम बात करें तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे कितना इनकम आ रहा है हमारा अठारह सौ, दस परसेंट खरीदा है, यहां इनकम कितना है और यहां कितना है, 1440 डिबेंचर मिला के हो रहा था। हमें इक्विटी पे इनकम को कैलकुलेट करके दिखाना है। mm का क्या मानना था, अगर आप किसी ऐसी कंपनी में जा रहे हो जहाँ पे डेट नहीं है, तो आप पहले डेट वाली कंपनी में थे, तो ये मान लो इतना ही डेट आपके पास वहाँ पे होगा, कहीं और से पैसा अगर देते लेते उधार तो आपको इतना पैसा देना पड़ता। तो इस कंपनी में आपको डेट मानना होगा कि डिबेंचर पे अगर लेते तो सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ब्याज देना पड़ता जो डिबेंचर पे था, यानी आपको 6000 पे 6% 360 रुपए का ब्याज देना होता। इसके हिसाब से इसको थोड़ा इधर करते हैं, इसके हिसाब से 14,040 और यहाँ पे भी कितना प्रॉफिट आ गया 14,040। यानी हमने हमारी ओवरऑल हमने क्या समझाने की कोशिश करी कि हमारा इनकम जो है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ा है, इनकम हमारा कांस्टेंट रहा है और हमारा इन सेविंग और कर ली हमने, कितने की सेविंग कर ली हमने, हमने कर लिया है 1800 रुपए का हमारा सेविंग हो गया है। mm का यही कहना होता है। अब आप ध्यान से देखोगे ना तो ध्यान से आप देखिए, आपको इसके अंदर कंक्लूजन देना है। कंक्लूजन क्या दोगे कि as per arbitrage process, arbitrage process के हिसाब से देखा जाए तो हम अगर किसी एक्स लिमिटेड के स्विचिंग करते हैं वाई लिमिटेड में, तो उस जगह पे we are save amount rupees 1800 and income will be constant. Income क्या रहेगा हमारा, कांस्टेंट रहेगा, इनकम के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन एग्जामिनर को समझाना होगा कि इनकम कैसे कांस्टेंट रहेगा, तो आपको ऐसे करके प्रूव करके आपको दिखाना होगा कि हमारा क्या है इनकम। अजम्पशन क्या लिया, इसके अंदर लोन नहीं था लेकिन आपने अजम्पशन लिया, मान लेंगे कि आप इतना ही लोन लोगे, ये आपका अजम्पशन रहेगा। यहाँ पे mm का पहला अजम्पशन यही है कि लीवर्ड, आपको मैंने अभी अजम्पशन के अंदर बताया ये वाला point, the person levered and company leverage, company personal leverage and company leverage दोनों, पर्सनल लीवरेज और कंपनी लीवरेज दोनों को कांस्टेंट मान के करोगे तब ये रूल अप्लाई होगा। और रियल लाइफ में देखा जाए ना तो ये वाली चीजें ना अब एप्लीकेबल नहीं रही है इतना ज्यादा, क्योंकि ये अजम्पशन बेस्ड है, हर कंपनी में ऐसा अजम्पशन तो रहता नहीं है। नॉर्मली हमारा net income approach real life की बात करें, लेकिन बुक के अंदर अभी भी ये क्वेश्चन ज्यादा ट्रेंडिंग में रहता है, एग्जामिनर पूछते हैं इसमें से क्वेश्चन। ठीक है।
आप देखेंगे जिनके पास किताब है, किताब के अंदर आपको इसका टेन ईयर के अंदर भी क्वेश्चन कराया तो दे रखा है। बुक के अंदर आप देखोगे यहाँ पे आपको इसका सॉल्यूशन में गिवन है कि बाय द शिफ्टिंग चौदह चार सौ रुपए, पंद्रह अठारह सौ सेविंग, सेम इन्वेस्टमेंट एज, आपको वही कहना होगा। सर वीडियो रुक रुक के चल रही है, प्लीज आप एक बार रिफ्रेश कर लो। किसी और बच्चे का अगर इस, आ, वीडियो रुक के चल रहा है या स्टक हो रहा है तो आप प्लीज आप चैट में डाल दे, मैं देख लूंगा। क्योंकि हम इक्विटी का देख रहे हैं वैल्यूएशन, इसमें डिबेंचर माइनस नहीं करेंगे। हमने मान लिया कि हमारा यहाँ पे डिबेंचर, जितना डिबेंचर इस कंपनी में था इतना यहाँ था, यही प्रूव करना था हमें। देखो प्रोग्राम की बुक में भी होगा ये क्वेश्चन। इसका एक बार कंक्लूजन पढ़ के दिखा दूं मैं, एक बार कंक्लूजन भी देख लो। कंक्लूजन कहाँ मिलेगा? इलस्ट्रेशन नंबर टेन था ना, टेन है ना, ये रहा, ये रहा टेन। आप कंक्लूजन पे ध्यान दीजिए, ये रहा इसका जो कंक्लूजन। देखो सॉल्यूशन पे ध्यान नहीं देना, सॉल्यूशन तो मैं कर ही रहा हूं आपको सिर्फ और सिर्फ देखिए क्या कहता है क्वेश्चन में, ध्यान देना। दस आपको पहले इसने क्या करा, एक्स लिमिटेड के अंदर चौदह सौ चालीस रुपए और ये और ये सेव करके, जो कि मैंने दिखा दिया। आप कंक्लूजन पे देखिए, by shifting from company X to Y, अगर आप कंपनी एक्स से लेके वाई में शिफ्टिंग करोगे, the investor able to get same income चौदह सौ चालीस। इन्वेस्टर जो है उसका इनकम सेम रहने वाला है चौदह सौ चालीस, one four four zero, and still having the fund अठारह सौ, और अभी भी उसके पास अठारह सौ है पैसे बचे हुए।
बताया था सेविंग हुआ था 1800, जिसको यहाँ पे इस तरीके से करके दिखा दिया मैंने। At, at his disposal he is better off not in the terms of income. Better तो है ये, लेकिन इनकम के टर्म्स में बेटर नहीं है, लेकिन but in terms of capital fund, saving के टर्म्स में ये बेटर है। हमें बताना होता है कि ये इनकम के टर्म्स में बेटर हो पाया या सेविंग, तो देखा जाए किसके टर्म्स में बेटर हो गया ये, सेविंग। ऊपर आपको सिंपल बोला हुआ है कि बोथ फ्रॉम ईबीआईटी एंड वो सो एंड जो हमने किया है वो सारी बातें बताई है। तो आपको ये कंक्लूजन जो है ये आपको एग्जाम में लिखना बहुत जरूरी है, और लिखने का बड़ा सिंपल सा टर्म्स है। हम ये बता देंगे कि हमने इस कंपनी से इस कंपनी में शिफ्टिंग किया है, हमारा इनकम कांस्टेंट रहा है, लेकिन हमने सेविंग कर लिया है। अपने लैंग्वेज में बिल्कुल लिख सकते हो इसको। ये भी ठीक करना है इस क्वेश्चन को। सर टेन ईयर न्यू आएगी या ओल्ड वाला ही ले लें? टेन ईयर आ चुका है, आज मैंने वीडियो डाला हुआ है, टेन ईयर आ चुका है, मैं दिखा देता हूं आपको। सारे टेन ईयर आ गए हैं, नए नए पेपर लग के आ चुके हैं टेन ईयर मार्केट में। मैं आज आपको सभी को इमेज ग्रुप के अंदर शेयर करा दूंगा, दूसरा नंबर भी दे दूंगा कहां से बाय करना है, या नियर बाय शॉप से आप कहीं से भी बाय कर सकते हो। क्लियर है यहां तक? मैं एक बार फिर से इसमें टाइम क्यों ले रहा हूं, क्योंकि बच्चों को थोड़ा सा इसमें ना मुझे लगता है कि ज्यादा बताने की जरूरत है। क्वेश्चन क्या था, समझ में आया क्वेश्चन? क्वेश्चन क्या था सर? क्वेश्चन पूरा दे रखा था। पहले हमने क्या निकाला, वी निकाला। अब जहां से जहां शिफ्टिंग करना था शिफ्टिंग भी कर दिया। पहले हम क्या निकाल के बैठ गए, सेविंग। सेविंग के बाद क्या हमने कैलकुलेट कर लिया, इनकम। उसके बाद क्या देना है हमें, कंक्लूजन।